हेलो दोस्तों असलाम अलेकूम तो आज मैं लेके आए हूँ एक आएसा नास्ता जिसे की आप लोग देखके बहुत पसंद करेंगे तो इसे मैं बचे हुए चावल से में बनाई हूँ इतना यह टेस्टी और प्यारा सा नास्ता बनके रेडी होता है और बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं बड़े भी पसंद करेंगे तो इसे आप नास्ते के वाक में बच्चों के दे या फिर लंच में भी दे और इसके साथ चटनी जो मैं बनाई हूँ वह बहुत टेस्टी बहुत प्यारा सा चटनी बनके रेडी होता है और इसके साथ उसका कॉमिनेशन बहुत अच्छा है तो बहुत पसंद आएगा आप लोगों को चलिए देखते हैं यहां पर देखे एक कटोरी यह चावल है बचा हुआ चावल है मेरा तो वह मैं ले ली हूँ और यहां पर एक मिक्स के जार ली हूँ और उसमें हम डाल देंगे चावल को एक कटोरी चावल है और आधा कटोरी में ली हूँ देखे है अब हम क्या करेंगे दोनों को पीस लेगे मैं लसन डाली हूँ दो तीन कली और तीन harvest और नमक तो अब हम क्या करेंगे सभी को मिक्स करेंगे और इसमें थ्वासार में पानी डाली हूं देख सकते हैं इस तरह कहां में बेटर चाहिए तो बस यह ठीक है अब इसे धक्के में सैड में रखती हूं और बना लेती हूं चटनी तब तक सूजी भी फूल जाएगा हमारा तो यह उसे जगह पर में सतू लीं हूं तो यह लगभग दो समच में डाली हूं इसमें और थोड़ा समय डाली हूं अहां और हरी मिर्च और यह तभू आप शबन धनिया पता यह अजडा हो आप चवाट में ऑर इक चचुथाई कप में डाली में असमें डही अब हम क्या इसफे में पानी डाल के पटला कर लेती हुं जादा गाड़ा भी नहीं अच्छा लगता है तो देख सकते हैं आप नमग में बाद डालूंगी तो देखे यह फरफेक्ट हो गया अब इसमें लगांगे च्प्वाल राल मिर्च और यह फो और आधा चमच है जीरा अब इसमें मैं डाल रही हूं कड़ी पता यह मेरा सुखा हुआ कड़ी पता है अगर आपके पास कच्छा बला है तो भी डाल सकते हैं और राई में ली हूं एक चमच अब तड़का पेन लेंगे उसमें डालेंगे दो चमच सरसो का तेल से अब कोई पी तड़का लगाई ने बहुत टेश्टी बनता है और तेल को मैं जला ली हूं धुमा आने तक अब इसमें सबसे पहले हींग डाली हूं उसके बाद जीरा उसके बाद डालेंगे जो उरत का डाल है वो और यहां पे मैं डाली सरसो को देखिए सरसो डालने बाद उरत का ड तड़का त्यार हो गया है इसमें नमक में डाल नहीं डाली थी तो डाल के इसे मिक्स कर लेती हूं तो चट्नी हमारा त्यार हो गया है अब इसे में साइड में रखती हूं और देखती हूं कि हमारा जो विसरन था जो वेटर वो कैसा होगा है उसमें सूजी फूल गया है य इसे साइड पर रखेंगे मतब चुल्य पर रखेंगे गैस पर और जो तड़का बचा गूँआ था वह डाल दीए हम इसमें अब इसे डाल के और मिक्स कर लेंगे और इसे soft और नरम बनाने के लिए और इसे फूलने के लिए क्या डालेंगे इसमें क्योंकि सोडा वगेरा तो मैं डाली हूं तो इसमें मैं डालूंगी यूनू तो अब हम क्या करेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और यह लाज्ट में ही डालना है यूनू को तभी यह अगर पाले आप डाल नहीं है जिसका जो बबल्स है वह सांत हो जाएगा उसके बास आपको जो नाजता है वह फूला फूला और सौफ्ट नहीं बनेगा इसके लिए लाज्ट में ही डालना है तो उधर पानी भी मेरा उबल गया है कडाई में जो है प्लेट में या फिर केक्टीन वगेरा में इसे बना रहें उसे थासा तेल से गिरिस कर लेंगे उसके बाद डाल देंगे तो मैं इसे दो पार्ट में बना रही हूं पहले तो मैं इसमें बनाई फिर दूसरा केक्टीन में मैं बना रही हूं तो इसे ढग देंगे और ज्यादा चोचा नहीं इसे पंद्रा या किस अगया तक पक देंगे यह फंक कि निर्म पर देना है इसरा वाला भी दूसरी अचसीर हमाइफ रेड़ मिनट्स के बाद मैं इसा निकाल तो तो ना चावल अगर बच गया है तो उसे फेकना क्यूंब है इस तरह करके नास्ता भी बना के रेडी कर लेते हैं अधनियपता से और तड़कल भी लगा दी उपर से तो देख सकते हैं देखनें भी कितना खुबसूरत लग रहा है और खानें भी इतना ही अच्छा और टे आपके घरवाले भी बहुत पसंद करेंगे और आपके बच्चे भी तो आप लोग को कैसा लगा यह चटनी और यह नास्ता करेंगे